मध्य प्रदेश में स्थानीय निकाय के द्वितीय चरण के परिणामों को आज घोषित कर दिया गया है। मतगणना के बाद मध्य प्रदेश भर में आज स्थानीय निकायों के संपूर्ण परिणाम घोषित कर दिए गए हैं। अशोकनगर जिले की बात करें तो द्वितीय चरण के एक नगर पालिका और तीन नगर पंचायतों के आज परिणाम जो घोषित किए गए हैं, उसमें ईसागढ़ नगर पंचायत में भारतीय जनता पार्टी स्पष्ट बहुमत के साथ सत्ता में आने की स्थिति में आ गई है, जबकि चंदेरी नगर पालिका और मुआवली तथा पिपरई नगर परिषद में बीजेपी सबसे बड़ी पार्टी के रूप में आई है। हालाँकि यहाँ मतदाताओं ने उन्हें स्पष्ट बहुमत से थोड़े पीछे रोक दिया है। बड़ी बात यह है कि इन चुनावों में कांग्रेस ने कुछ जगह ठीक ठाक प्रदर्शन किया है और बीजेपी के साथ कांटे की टक्कर में है। वहीं ईसागढ़ में सुपड़ा साफ होने की स्थिति में सिर्फ एक वार्ड में कांग्रेस को विजय मिली है। सबसे बड़ी बात इस चुनाव में जो निकल के आई है वो है निर्दलियों के हाथ में सत्ता की चाबी पहुँच गई है। तीनों ही स्थानों की बात करें तो जो सरकार बनाने की परिस्थिति आएंगी उसमें निर्दलीय बहुत महत्वपूर्ण भूमिका में होंगे और हर परिषद में दो तीन से लेकर चार तक पार्षद निर्दलीय रूप से चुनकर आए हैं। अगर ईसागढ़ नगर पंचायत की बात करें तो यहाँ पंद्रह वार्ड हैं। पंद्रह में से बीजेपी ने एक तरफा अच्छा प्रदर्शन किया है और दस वार्डों में जीत हासिल किया है। यहाँ तीन पदों पर निर्दलीय पार्षद चुने गए हैं, जबकि एक पद बीएसपी और एक पद कांग्रेस के खाते में गया है। जिला मुख्यालय के अलावा अशोकनगर में चंदेरी एक दूसरी नगर पालिका है। अनुसूचित जाति वर्ग के लिए आरक्षित इस नगर पालिका में बीजेपी और कांग्रेस में आमने सामने की सीधी टक्कर हुई है। कांग्रेस ने यहाँ सबसे अच्छा प्रदर्शन जिले भर में किया है। दस पद यहाँ पार्षद के बीजेपी को मिले हैं तो उससे एक कम नौ कांग्रेस के पास भी है और दो पद जो है यहाँ पर निर्दलियों के खाते में गया है। मध्य प्रदेश सरकार में पीएचई राज्य मंत्री बृजेंद्र सिंह यादव के विधानसभा मुख्यालय की मुंगावली नगर पंचायत में बड़ा ही खंडित जनादेश आया है। हालांकि बीजेपी छह सीटों के साथ सबसे बड़ी पार्टी तो बनी है, मगर उसके पीछे एक कम पांच पद कांग्रेस के पास हैं। इसके अलावा निर्दलियों ने यह बड़ा दमखम बताया है और चार लोग निर्दलीय चुनकर आए हैं, यानी यहाँ पर पूरी की पूरी कवायद होगी वो निर्दलियों के। ग्राम पंचायत से नगर पंचायत बनी पिपरई में पहली बार चुनाव हुआ। पहली बार में चुनाव में दलीय आधार पर हुई चीज़ों में बीजेपी और कांग्रेस दोनों ही बहुमत के जादुई आंकड़े से दूर रह गई हैं। पिपरई नगर पंचायत के पंद्रह वार्डों में सात वार्ड पर बीजेपी, पांच वार्ड पर कांग्रेस और तीन वार्ड पर निर्दलीय विजय हुए हैं, यानी यहाँ भी सत्ता की चाबी निर्दलियों के हाथ से ही निकल कर जाएगी। अगर समग्र चुनावों की बात करें तो अशोकनगर जिले के पांच स्थानीय निकायों में तीन में बीजेपी स्पष्ट रूप से आ गई है। पहले चरण के साढ़ौरा और अशोकनगर नगर पालिका में बीजेपी स्पष्ट बहुमत के साथ सरकार बनाने की स्थिति में है, अपनी नगर सरकार बनाएगी। इसके अलावा ईसागढ़ एक ऐसी पंचायत नगर पंचायत है जहां पर बीजेपी दमखम के साथ आगे बढ़ गई है। शेष तीन जो नगर पंचायत और नगर पालिकाएं हैं, बीजेपी यहाँ बड़ी स्थिति में है, मगर यहाँ निर्दलियों का उसको साथ लेना पड़ेगा।